Hello friends, welcome to StudyStellar. तो आज हम बात करने वाले हैं अमेजन फॉरेस्ट के बारे में। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हम अमेजन फॉरेस्ट को दुनिया का फेफड़ा कहकर भी बुलाते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि हम सभी जानते हैं कि हम सभी को सांस लेने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता है और दुनिया में जितनी ऑक्सीजन हमें सांस लेने के लिए आवश्यक है उसका थर्टी परसेंट हिस्सा अमेजन फॉरेस्ट अकेले ही Produce करता है। पौधे फोटोसिंथेसिस की मदद से अपना भोजन बनाते हैं। इस प्रक्रिया में वह Carbon Di Oxide को एब्जॉर्ब करते हैं और ऑक्सीजन को Produce करते हैं। लेकिन कुछ दिनों पहले एक research मैगजीन नेचर ने कहा है कि Amazon Forest Oxygen Produce करने से ज़्यादा Carbon Di Oxide Produce कर रहा है। और कई सारे आर्टिकल्स आप देख सकते हैं जिसमें लिखा है कि Amazon forest is no more acting as carbon sink, यानी कि अब Amazon Forest Carbon Di Oxide को एब्जॉर्ब नहीं कर रहा है। तो हम बात करेंगे कि आखिर इसके पीछे का कारण क्या है, क्या हुआ है कि Amazon forest is no more acting as a carbon sink. लेकिन उस खबर पर बढ़ने से पहले हम बात करते हैं अमेजन फॉरेस्ट के बारे में कि आखिर अमेजन फॉरेस्ट है कहाँ पर, ये कहाँ पर स्थित है और ये किस किन देशों में फैला हुआ है। तो आप सभी के सामने वर्ल्ड मैप का नक्शा दिख रहा है जिसमें हम सभी जानते हैं कि एक कॉन्टिनेंट है साउथ अमेरिका। तो अमेजन फॉरेस्ट साउथ अमेरिका में पाया जाता है और ये कई देशों में फैला हुआ है, जैसे कि Bolivia, Colombia, Ecuador, Guinea, Venezuela and Brazil. लेकिन अगर हम बात करें कि इसका सबसे ज़्यादा हिस्सा किस देश में पाया जाता है तो ब्राज़ील में लगभग इसका सिक्सटी परसेंट भाग पाया जाता है। तो अमेजन फॉरेस्ट मोस्टली ब्राज़ील में इसका हिस्सा ज़्यादा फैला हुआ है। अमेजन फॉरेस्ट के बारे में और बात करें तो यहाँ पर अमेजन रिवर भी पाई जाती है। और अगर हम अमेजन फॉरेस्ट के लोकेशन की बात करें तो मैंने आपको पहले बता दिया है कि वो साउथ अमेरिका में है, लेकिन साउथ अमेरिका में तो है ही, लेकिन ये इक्वेटर के पास भी है, जिसकी वजह से यहाँ पर हमेशा बारिश भी होती रहती है और ये एवरग्रीन फॉरेस्ट की कैटेगरी में आते हैं। और यहाँ पर जो अमेजन रिवर है वो वर्ल्ड की लार्जेस्ट रिवर के कैटेगरी में आती है। अगर हम वर्ल्ड के लॉन्गेस्ट रिवर की बात करें तो वो नील है। और अगर हम यहाँ पर बात करें कि किस तरीके के पशु पक्षी और स्पीसीज पाए जाते हैं तो यहाँ पर वाइड वैरायटीज़ ऑफ स्पीसीज पाई जाती हैं और वर्ल्ड की ऑलमोस्ट 25% ऑफ स्पीसीज इसी अमेजन जंगल में पाई जाती हैं। तो आप सोच सकते हैं कि अमेजन जंगल कितना भी ब्यूटीफुल एंड कितना चार्मिंग और हमारे वर्ल्ड के लिए कितना इंपॉर्टेंस रखता है। मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जंगल इतने घने होते हैं कि सूरज की रोशनी भी नीचे तक नहीं पहुँच पाती है। तो फिर अब आगे बात करते हुए अपने पॉइंट पर आते हैं कि आखिर ऐसा क्यों है कि यहाँ पर ऑक्सीजन जो है वो कम Produce हो रही है बल्कि Carbon Di Oxide ज़्यादा Produce हो रही है। तो ऐसा नहीं है कि ये सारे हिस्सों में है, ये जो हमारा अमेजन जंगल है उसके ईस्टर्न पार्ट में और स्पेसिफिकली हम बात करें तो ये साउथ ईस्टर्न पार्ट में ऐसा हो रहा है। और ईस्टर्न और साउथ ईस्टर्न पार्ट में आपको देखने को मिलेगा कि वहाँ पर ब्राज़ील है जिसमें ये अमेजन फॉरेस्ट आता है। तो आपको मैं एक तस्वीर दिखाता हूँ तो आपके सामने एक तस्वीर दिख रही है जिसमें आपको जंगल जलता हुआ दिख रहा है। तो अब आप कहेंगे क्या जंगल में आग लग गई है जिसकी वजह से ये आग लग गई है और Carbon Di Oxide Produce हो रहा है? तो ये आग जो आपको दिख रही है वो नेचर की आग नहीं है, मतलब ये जैसे कि मान लीजिए बिजली गिरने से या ऐसे कोई आग नहीं लगी है, ये मनुष्य द्वारा लगाई गई आग है। तो ब्राज़ील में जो साउथ ईस्टर्न पार्ट है और ईस्टर्न पार्ट है, वहाँ पर जितने ह्यूमन रह रहे हैं और जितने मनुष्य वहाँ पर रह रहे हैं, वो ऐसे ही जंगलों की कटाई कर रहे हैं और उस पेड़ों को, उस एरिया में पेड़ों को साफ़ करते जा रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर किस तरीके से उन पेड़ों को जला दिया जा रहा है और इनकी लकड़ियाँ भी किसी काम की नहीं आ रही हैं। वो बस उनको ये, उनका मकसद ये है कि उस जगह को साफ़ किया जाए और वो उस जगह को साफ़ किस लिए कर रहे हैं, इस जगह को साफ़ कर रहे हैं एग्रीकल्चर के लिए, ताकि उनको इंडस्ट्रीज़ एग्रीकल्चर के लिए उनको जगह मिल सके। क्योंकि आप ब्राज़ील में देखेंगे तो उनका most of the area forest cover है, तो उनको उतनी लैंड मास नहीं है उनके पास कि वो एग्रीकल्चर कर सकें और फैक्ट्रीज़ लगा सकें। तो वो फैक्ट्रीज़ और एग्रीकल्चर के लिए उस एरिया को क्लीन अप कर रहे हैं, जिसकी वजह से वो वहाँ जंगलों में आग लगा दे रहे हैं, जिसकी वजह से वो फॉरेस्ट क्लियर हो रहे हैं। लेकिन जब वो वहाँ पर जंगलों में आग लगा रहे हैं, जिसकी वजह से Carbon Di Oxide का इमिशन उस एरिया में बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, जिसकी वजह से जो टोटल नेट ऑक्सीजन प्रोडक्शन है वो Carbon Di Oxide प्रोडक्शन से बहुत ही नीचे हो गया है। मतलब कि Carbon Di Oxide उस एरिया में बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस हो रही है। तो अब आप कहेंगे कि ऐसा क्यों है कि कोई ब्राज़ील को रोक नहीं रहा है? देखिए, ब्राज़ील को कोई रोक इसलिए नहीं रहा है क्योंकि जब ब्राज़ील अभी तक तो वहाँ पर एरिया में जब फॉरेस्ट था तो कोई भी उस कंट्रीज़ को सपोर्ट नहीं करता था। मतलब वो ऑक्सीजन तो दे रहा है ठीक है, लेकिन कोई कंट्रीज़ ने, किसी कंट्री ने इनिशिएटिव नहीं लिया कि उस कंट्री के लिए एम्प्लॉयमेंट दूर किया, अनएम्प्लॉयमेंट उस कंट्री का दूर किया जाए, उस कंट्रीज़ में फैक्ट्रीज ओपन की जाए। तो अब ब्राज़ील को तो खुद अपने लिए कुछ करना पड़ेगा। तो उसने ये डिसीज़न लिया है कि वो अपने फॉरेस्ट को क्लियर करके वहाँ पर फैक्ट्रीज़ एंड एग्रीकल्चर फार्मिंग को शुरू करेगा। लेकिन एक तरीके से ये नेचर के लिए तो ख़तरा है ही, लेकिन मनुष्य को जब ज़रूरत पड़ती है तो वो कुछ भी करने के लिए आजकल आमादा है। लेकिन अगर चाहे तो ब्राज़ील इसको एज ए सस्टेनेबल वे में भी कर सकता है। तो आशा करता हूँ कि ब्राज़ील इसको एक ऐसे सस्टेनेबल वे में करने की कोशिश करेगा ताकि नेचर को भी और कोई हार्म ना हो और उनकी डेवलपमेंट भी सही रास्ते पे चलती रहे। तो आशा करता हूँ कि अब आपको समझ में आया होगा कि क्यों Carbon Di Oxide का इमिशन अमेजन फॉरेस्ट में बढ़ गया है एज़ कंपेयर टू ऑक्सीजन, क्योंकि उस एरिया में वहाँ पर फॉरेस्ट की कटिंग हो रही है और उनको जला दिया जा रहा है, जिसकी वजह से वहाँ पर फॉरेस्ट।